कीट प्रबंधन कहने का मतलब है कि ज़्यादा कीड़ों का प्रबंधन, माने कम कीड़ा जब रहता है तो उसका हम प्रबंधन नहीं करते हैं। कीड़ों का प्रकोप जब 10 परसेंट से ऊपर होता है तो हम कीट का प्रबंधन करते हैं। 10 परसेंट से कम जब रहता है तो कीट का प्रबंधन हम नहीं करते हैं। 10 परसेंट से ऊपर 20 परसेंट तक आता है तो हम नीम से या करंज से या आपका गोमूत्र से जो दवा बनता है उसका स्प्रे करके हम उस कीट को को बचा लेते हैं। लेकिन जब 30 परसेंट से वो जब ऊपर हो जाता है कीट का प्रकोप, तब हम केमिकल दवा का इस्तेमाल करते हैं। तो हमें कीट प्रबंधन करने का जो है, सबसे पहले तो हम अपने खेतों का गर्म, गर्मा जुताई जो है ज़रूर करना चाहिए। अगर गर्मा जुताई हम नहीं करते हैं तो हमारा कीट कीट जो है, जो इस साल लगा हुआ रहता है, उसका अंडा जो होता है वो ऑलरेडी अंदर अपनी ज़मीन के अंदर में वो छोड़ देता है और वो अगले साल जब फिर जब हम पौधे लगाते हैं, जब हम फसल लगाते हैं, जब फसल हमारा उग जाता है, हरा हो जाता है, उसके बाद हमारा वो कीट अंडा खुद फूटता है और फिर आकर हमारे खेतों में लग जाता है। इसलिए सबसे पहला है कि ज़मीन की गहरी जुताई और वो भी गर्मा, जून जुलाई में हम अच्छी तरह से अप्रैल मई जून में जो भी हो हम एक बार गर्मा जुताई, गहरी जुताई हम ज़रूर कर लें। इसके बाद हम मेढ़ों पे जो रहता है, मेढ़ पे हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। दवा का इस्तेमाल तो करते हैं, अपने खेत में डाल देते हैं, लेकिन मेढ़ पे नहीं डालते हैं। वो मेढ़ पे जो हमारा घास रहता है, मेढ़ पे हमारा ऑलरेडी वो कीट बैठा हुआ रहता है, वो अंडा रहता है और वो समय के अनुसार फिर फूट कर हमारे खेत में आ जाता है। इसलिए जब भी हम दवा का इस्तेमाल करते हैं तो हमें मेढ़ पे भी स्प्रे करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि जब भी हम कीट का प्रबंधन कर रहे हैं तो हमें जो एक पैच जो है, एक जो एरिया है, वो सब एक साथ मिल के हम वहाँ दवा का इस्तेमाल करें। लेकिन समेकित कीट प्रबंधन कहने का मतलब होता है कि हम दवा का इस्तेमाल कम से कम करें। ये अंतिम चरण है जिसमें हम कीट का प्रयोग करते हैं, दवा का प्रयोग करते हैं। लेकिन दवा का प्रयोग करने से पहले हम कुछ उपाय ऐसा है जो कि हम कर सकते हैं। जैसे छोटे सब छोटे जगह में हम सब्जी लगाते हैं, सब्जी को ग्रीन हाउस अगर बनाकर हम लगाते हैं तो ग्रीन हाउस अगर रहता है तो ग्रीन हाउस में हमारा कीट का प्रकोप लगभग नगण्य हो जाता है। तो सब्जी के खेती में हम अच्छा उपज भी ले लेते हैं और अच्छा आमदनी भी हो जाता है। तो ग्रीन हाउस हमारे लिए सबसे अच्छा है।
इसके बाद हम गर्मा जुताई करते हैं। दूसरी बात, तीसरी बात कि बीज का उपचार हम लोग नहीं करते हैं। बीज के उपचार जो है अभी गत वर्ष कुछ वर्षों में पाँच सात साल से जो है जो हम बीज का उपचार करना शुरू कर दिए हैं। तो बीज के उपचार अगर कर देते हैं तो करीब 20 दिन तक जो शुरुआती जो कीड़ा आता है वो हमारा नहीं आता है। इसलिए बीज उपचार भी हम करते हैं तो हमको तीनों चीज़ से करना चाहिए, जैसे फंगीसाइड, कीटनाशक और एक फंगी फफूंदीनाशक, कीटनाशक और हमारा राइजोबियम, जिसको एफ आई आर कहा जाता है।